Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 47 for class ninth, विषय सामाजिक विज्ञान है और ये worksheet आपके लिए ट्वेंटियथ ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है प्यारे बच्चों, उसमें हम जो हमारा अध्याय दो है यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति, उस चैप्टर की शुरुआत करेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए आज की worksheet में क्या दिया गया है। हमने फर्स्ट चैप्टर में फ्रांसीसी क्रांति के बारे में पढ़ा था कि हमने पढ़ा था कि किस तरह से फ्रांसीसी क्रांति के बाद यूरोप में जो आप कह सकते हो कि स्वतंत्रता के विचार जो हैं वो किस तरह से फैलते जा रहे थे, किस तरह से उनके शक्तिशाली विचार थे और किस तरह से फ्रांसीसी क्रांति ने एक आमूल परिवर्तन की संभावनाओं का सूत्रपात किया था। ठीक है, यानी किस तरह से एक स्वतंत्रता जो आप कह सकते हो स्वतंत्रता के शक्तिशाली विचार थे उनका किस तरह से फ्रांसीसी क्रांति ने बीज बोया था, वो सब हम जो है फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अब उस क्रांति का कैसे असर रहा और किस तरह से यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति जो है वो फैलने लगी, यूरोप में कैसे हालात बदले और किस तरह से जो समाज था वो अलग-अलग श्रेणियों में बंट गया, ठीक है, किस तरह के लोगों की विचारधारा बनी, वो इस worksheet में दिया गया है। तो यूरोप में बदलते हालात के अनुसार तीन तरह की विचारधारा जो है वो फैलने लगी थी। तो पहली उसमें क्या थी, वो थी पुरातनवादी या कंजर्वेटिव। तो पुरातनवादी यानी कंजर्वेटिव लोग जो है, यानी जो पुरानी सोच के ऊपर निर्भर थे, 19वीं सदी तक आते आते वे इस बात को स्वीकार करने लगे कि परिवर्तन जो है वो अवश्यंभावी है, जो उनके पुराने विचारों के विपरीत था और जो परिवर्तन का विरोध करते थे। यानी ये जो कंजर्वेटिव या पुरातनवादी लोग थे ये पुराने विचारों के विपरीत थे और परिवर्तन का विरोध करते थे। इनका मानना था कि परिवर्तन जो है वो एकदम से इंस्टेंट नहीं होना चाहिए, परिवर्तन हो लेकिन वो धीरे-धीरे जो है परिवर्तन होना चाहिए। सेकंड है, परंतु वह जानते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए। उनको ये तो पता था कि परिवर्तन तो होगा, लेकिन इसके साथ-साथ वो चाहते थे कि जो अतीत है उसका भी सम्मान हो। उनके विचार से परिवर्तन की प्रक्रिया धीमी होनी चाहिए, यानी परिवर्तन जो है वो एकदम से नहीं होना चाहिए, क्रमिक नहीं होना चाहिए, बहुत तेज़ी से नहीं होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सेकंड जो विचारधारा थी वो थी रेडिकल यानी आमूलचूल परिवर्तनवादी।
ये वो लोग थे जो आबादी में बहुमत के आधार पर शासन चाहते थे कि जिसका भी जो भी जनसंख्या में ज़्यादा है बहुमत के आधार पर उन्हीं को जो है शासन करना चाहिए। इनमें से बहुत सारे लोगों ने महिला मताधिकार आंदोलन का भी समर्थन किया था। और ये जो लोग थे ये बड़े ज़मींदार और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेष अधिकार के खिलाफ थे। तो ये लोग जो है ये परिवर्तन चाहते थे, बहुत जल्दी परिवर्तन चाहते थे। इनका मानना था कि जो ज़मींदार हैं, उद्योगपति हैं, उनको जो विशेष अधिकार दिए गए हैं वो सब उनसे छीन लेने चाहिए। वे निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, परंतु संपत्ति केवल कुछ लोगों के पास हो इसका वो विरोध करते थे। यानी उनका मानना था कि निजी संपत्ति जो है वो रख रखो, लेकिन उसके एवज में कुछ ही लोगों के पास हो, उसका ये विरोध करते थे। थर्ड जो विचारधारा थी वो थी उदारवादी यानी लिबरल। उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबरी का सम्मान और जगह मिले। ठीक है, यानी सभी लोगों को दर, जो है बराबर का सम्मान मिलना चाहिए, जगह मिलनी चाहिए। वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के विरोधी थे, यानी जो वंश के आधार पर जो राजा बनते थे उस सत्ता के वो विरोधी थे। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे कि हर एक व्यक्ति के जो अधिकार हैं वो उनके सुरक्षित रहने चाहिए सर, सरकार के समक्ष। नंबर फोर्थ है, ये समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित निर्वाचित संसदीय सरकार के पक्ष में थे। ठीक है, तो ये जो है समूह प्रतिनिधित्व यानी चुनी हुई एक तरह से निर्वाचित जो संसदीय सरकार है उसके पक्ष में थे, तानाशाही सरकार के ये विपक्ष में थे। उन्हें सुप्रशिक्षित न्यायपालिका का पक्ष लिया। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के पक्ष में नहीं थे। ठीक है, यानी ये जो है ये लोग ये तो जो है चाहते थे कि संसदीय सरकार के पक्ष में तो थे, लेकिन सभी लोगों को वोट का अधिकार हो उसके जो है ये पक्ष में नहीं थे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, समाजवाद का अर्थ। समाजवाद क्या है? समाजवाद एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है जिसका आधार उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व है। तो समाजवाद का आधार क्या है? समाजवाद का आधार है कि उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व है, सबका जो है उसके ऊपर क्या होना चाहिए, अधिकार होना चाहिए। समाजवाद की प्रमुख विशेषताएं क्या थी? पहली थी कि यह पूंजीवाद और मुक्त व्यापार के खिलाफ था। समाजवाद जो है वो पूंजीवाद के का विरोध करता था। समाजवाद निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता था। क्लियर कि समाजवाद का कहना था, समाजवाद की जो विचारधारा है उसके अनुसार क्या है कि निजी संपत्ति जो है वो नहीं होनी चाहिए और जो भी चीज़ें हैं उसकी जो उत्पादन के साधन है पूरे समाज का उसके ऊपर अधिकार होना चाहिए, किसी के निजी हाथों में वो नहीं होनी चाहिए।
इसके अनुसार उत्पादन और वितरण समाज या राज्य के हाथ में होना चाहिए। समाजवाद में राज्य और नागरिकों के कर्तव्य व अधिकारों के वितरण पर भी विचार किया गया है कि जो नागरिकों के कर्तव्य हैं और उनके जो अधिकार हैं, ठीक है, वो राज्य जो है वो अपने हाथ में ले और समान रूप से उसका वितरण होना चाहिए। ये समाजवाद की प्रमुख क्या थी, विशेषताएं थी। अब यहाँ पे आपको बहुत ही आसान से चार जो है प्रश्न दिए गए हैं जिनके, जिनको हम ऑलरेडी worksheet में डिस्कस कर चुके हैं। तो आइए देखते हैं इनको हम कैसे लिखेंगे। पहला प्रश्न है, समाजवाद से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर रहेगा, समाजवाद का अर्थ एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है जिसका आधार उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व से है। क्लियर। दूसरा जो प्रश्न दिया गया है वो क्या है, समाजवाद के संपत्ति और उत्पादन के साधनों पर क्या विचार हैं? तो समाजवाद जो है वो निजी संपत्ति आधारित अधिकारों का विरोध करता है। इसके अनुसार उत्पादन और वितरण समाज या राज्य के हाथ में होना चाहिए कि जो उत्पादन और वितरण है वो किसके हाथ में होना चाहिए, समाज या राज्य के हाथ में होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए प्रश्न तीन है, पुरातनवादियों के क्या विचार थे? तो पुरातनवादियों के विचार क्या थे? उनके विचारों थे कि जो परिवर्तन है 19वीं सदी तक आते आते पुरातनवादी इस बात को स्वीकार करने लगे कि परिवर्तन वो अवश्य भावी है कि परिवर्तन तो होगा, जो उनके पुराने विचारों के विपरीत था, जो परिवर्तन का विरोध करते थे। क्लियर। वो जो है परिवर्तन का क्या करते थे, विरोध करते थे। उनका मानना था कि अतीत जो है उसका सम्मान किया जाए, कि अतीत का सम्मान किया जाए। उनके विचार से परिवर्तन की प्रक्रिया धीमी हो, ठीक है, कि जो परिवर्तन होना चाहिए वो धीमा होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए प्रश्न चार है, आमूलचूल परिवर्तनवादियों एवं उदारवादियों के विचारों की तुलना कीजिए। तो आमूलचूल परिवर्तनवादी यानी रेडिकल, जो कि बहुत जल्दी जो है परिवर्तन चाहते हैं। तो पहला हम लिखेंगे, ये लोग जो रेडिकल थे ये आबादी में बहुमत के आधार पर शासन चाहते चाहते थे। दूसरा है, इनमें बहुत सारे लोगों ने महिला मताधिकार आंदोलन का भी समर्थन किया। तीसरा, वे निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, परंतु संपत्ति केवल कुछ लोगों के पास ही हो इसका विरोध करते थे। वे बड़े जमींदार और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है उदारवादी यानी लिबरल। उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबर सम्मान और जगह मिले। दूसरा है वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के विरोधी थे ये लोग। और तीसरा है वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे, ठीक है। और ये जो है समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित निर्वाचित संसदीय सरकार चाहते थे।
उन्होंने सुप्रशिक्षित न्यायपालिका का पक्ष लिया और ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के पक्ष में नहीं थे। तो ये सारे पॉइंट्स बच्चों आपको लर्न करने हैं, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है आपकी बार वो डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होगा, तो इसीलिए ये इस तरह से कंप्लीट क्वेश्चन आपको ये लर्न करना है। तो ये थी आपकी आज की SST की worksheet. आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.